करवाना चाहता है। आपके एग्जाम में साढ़े सात नंबर का क्वेश्चन पूछा गया है और इसके अंदर क्या बोलता है, कहता है Rahul and company earn six rupees per share है हमारा, हैविंग कैपिटलाइजेशन रेट यानी टेन परसेंट दैट इज के ई। कहता है रिटर्न ऑफ इन्वेस्टमेंट ट्वेंटी परसेंट है। According to Walter model what should be the price per share if thirty percent pay out ratio. देखो कितना आसान सवाल सात नंबर में पूछा, उसमें तो बहुत सारा किया। अब देखिए यहाँ पे अगेन मैं P का फॉर्मूला रख दूं, D divided by K E plus में R divided by K E into में E माइनस में D divided by K E. Doubt आ रहा है बच्चों? अब देखिए चेक करिए, बच्चे कह रहे हैं स्क्रीन फ्रीज हो गई है, अब चेक करिए, दोबारा रिफ्रेश कर देते हैं, कोई बात नहीं, वो मेरा दूसरा विंडो ओपन हो गया था इस वजह से। अब चेक कर लीजिए, अब ठीक हो जाएगा। कह रहे हैं बच्चे सर क्वेश्चन रिपीट कर दीजिए। क्वेश्चन देखिए सामने बहुत बड़ा बड़ा लिखा है वैसे तो। क्वेश्चन में क्या कहता है, राहुल एक कंपनी है जिसका छह रुपए पर शेयर है, यानी यहाँ पे मैं क्वेश्चन को और सिंपली कर देता हूं। क्वेश्चन में कहता है ई जी छह रुपए है, क्वेश्चन में कहता है के ई जी हमारा है दस प्रतिशत, क्वेश्चन में कहता है आर हमारा है बीस प्रतिशत, और क्वेश्चन में कहता है पे आउट रेशो है सर, पे आउट रेशो है तीस परसेंट, तो आप मार्केट प्राइस बता दीजिए। ठीक है, अब फॉर्मूले में पुट करते हैं तो क्या आएगा सर, डी कितना थर्टी परसेंट कह रहे हैं ना, थर्टी परसेंट किसका निकालेंगे, छह का, तो छह का थर्टी परसेंट कितना होता है वन पॉइंट एट। अब यहां पे डिवाइडेड बाय डिवाइड के के ई क्या है जीरो पॉइंट वन प्लस आर क्या है twenty, zero point two divided by zero point one into में छह माइनस में वन पॉइंट एट, इन सभी के डिवाइडेड बाय जीरो पॉइंट वन, तो सर ये आ जाता है अठारह रुपए और प्लस ये आ जाता है हमारा दो रुपए और दो इंटू में फोर पॉइंट टू, ये आ गया eight point four divided by point one, that is कितना आता है हमारा पॉइंट वन करने पे एटी फोर, यानी अठारह प्लस में एटी फोर, सवाल हो गया खत्म, one zero two, that's it. Exam में सात नंबर में आया हुआ क्वेश्चन है, फॉर्मूला याद है तो बड़े आसानी से कर सकते हो। और भी क्वेश्चन लेते हैं।